ओम शांति। आज फर्स्ट जनवरी 2023 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को अपने लक्ष्य और लक्षण को समान बनाने के लिए कहा। हमारा लक्ष्य और लक्षण समान नहीं हो पाता है, उसमें अंतर पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे अंदर अहंकार आ जाता है। अहंकार भी कई प्रकार के हैं, लेकिन हमें अपने आप को मूल दे अहंकार को समाप्त करना है और तभी हम अपनी निरंतर फरिश्ता स्थिति, निरंतर निराकारी स्थिति का नेचुरल अनुभव कर सकेंगे। आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, इस मर जीवा जीवन में सदा संतुष्ट रहने वाले इच्छा मात्रम अविद्या भव। इच्छा मात्रम अविद्या एक ऐसी स्थिति है जो भरपूरता की निशानी है, जिसके पास अता होता है, जिसने सब कुछ पाया होता है, जिसके पास हर प्रकार की शक्ति होती है, वही इच्छा मात्रम अविद्या रह सकता है। अगर कहीं ना कहीं कोई भी असंतुष्टता है, कुछ लेने या पाने की इच्छा है, तो वो इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति नहीं होगी। चाहे संसार से कुछ पाना है, लोगों से कुछ पाना है, कोई साधन पाने की इच्छा है, किसी भी प्रकार के अनुभव करने की इच्छा है, वो इच्छाएं हमारी तब समाप्त हो जाती हैं जब हम इस मर जीवा जन्म में आते हैं, यानी इस पुरानी दुनिया से मर जा मर कर बाबा की गोद हमें मिल जाती है। और जिसने बाबा की गोद को पाया है उसने सब कुछ पाया है, क्योंकि बाबा का बनने के बाद बाबा हमारी हर एक स्थूल और सूक्ष्म इच्छा पूरी कर देते हैं। बाबा जो मास्टर सर्वशक्तिवान हम बच्चों को बनाता है, जो हमें भी शक्तियों का वर्षा देता है, गुणों का वर्षा देता है, अनुभवी बनाता है, तो इच्छा पैदा होने की कोई भी मार्जिन ही नहीं रह जाती। हम सदा उन अनुभवों में, उन शक्तियों, गुणों और श्रेष्ठ संबंध की अनुभूति में खोए हुए रहते हैं। ऐसे बच्चे जो पुरानी दुनिया से सदा के लिए मर जाते हैं, बाबा की गोद में सदा के लिए जीते हैं, सदा संतुष्ट रहते हैं, वही इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति का अनुभव करते हैं। ओम शांति।